एक बार फिर से स्वागत है आपका और हम चर्चा करेंगे नरेंद्र मोदी और अमेरिकन वीसा पे। ये अवधेश जी सबसे पहले आपसे हम जानना चाहेंगे कि ये कौन सी अमेरिकन नीति है या क्या है इसके पीछे कि समय समय पे ये बातें आती रहती है।
देखिए, इस बात की प्रासंगिकता तब होती जब नरेंद्र मोदी अमेरिका में वीजा के लिए अप्लाई करते। <clears throat> Narendra Modi ने वीजा के लिए अप्लाई नहीं किया है, ये आज का है, पीछे के बाद में।
जी
वहां का एक रिपब्लिकन सांसद है जोए बोल्स, उन्होंने हिलरी क्लिंटन को पत्र लिखा था कि अब काफी स्थितियां बदल गई है, इसलिए अमेरिकी सरकार को अपने निर्णय पर पुनर्विचार करना चाहिए। वो रिपब्लिकन सांसद हैं और इन्हीं लोगों के दबाव में पहले उनका वीजा जो है रद्द हुआ था। उसके जवाब में सरकार की ओर से अभी जवाब लिखित नहीं आया है, उसके जवाब में जो वहां विदेश मंत्रालय की जो प्रवक्ता है विक्टोरिया नूला, उन्होंने ये कहा है कि the US position on the visa issue has not changed at all, इतना ही है।
जी कोई परिवर्तन नहीं हुआ हमारे नीति में।
If we do respond it will be along familiar lines, यही पंक्ति है। इसी को इतना हम घुमा फिरा रहे हैं कि हमको अगर रिस्पॉन्ड करना है, प्रतिक्रिया देनी है तो हम उसी लाइन पर देंगे।
नहीं, ये अमेरिकन, एक अमेरिकन अमेरिकन नेतृत्व की भी बात कर रहे हैं आप वहां।
एक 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 दूसरी बात कि जब उस समय 18 मार्च 2005 को जब आ, उनका आ, मोदी जी का वीजा जो है वो कैंसिल हुआ था, उसमें दो, उसके दो एस्पेक्ट हैं।
जी
एक तो है कि उनको उन्नीस सौ अंठानवे से ही परमानेंट वीजा था, जो कि टूरिस्ट होता है और व्यावसायिक वीजा होता है, उसको भी रद्द किया गया था। और इन्होंने जो कूटनीतिक वीजा मांगा था वो भी नहीं दिया गया था। और इसके लिए विदेश मंत्रालय ने पहल की थी, प्राइम मिनिस्टर ने भी उसको ओके कर दिया था, इसके बावजूद नहीं दिया गया। और जिस दिन उनके वीजा रद्द करने का निर्णय हुआ अमेरिका में, उसके एक दिन पहले तक भारत की, अमेरिका की विदेश मंत्री कोंडोलीज़ा राइस यहीं थी। बहुत आश्चर्य का विषय है। और वो भाजपा के लोगों से भी मिलने गई थी, आडवाणी से मिलने गई थी, सबसे मिली थी यहाँ, लेकिन यहाँ उसने नहीं बताया। जबकि अमेरिका में यह इशू बन गया था। देखिए, इसका पृष्ठभूमि थी, इसकी पृष्ठभूमि यह थी कि वहां के संसद में दो पार्लियामेंटेरियन ने खड़ा होकर यह कहा था कि हमको नरेंद्र मोदी पर बैन लगाना चाहिए, एक निंदा प्रस्ताव लाया था। उसके बाद 21 सांसदों ने गवर्नमेंट के बाजाबता जो है राष्ट्रपति को वहां प्रतिवेदन दिया था। और ये सारे खबरें भारत में आ रही थी, न तो बीजेपी सक्रिय थी उस समय, न हुई।
जी
जब ये खबर आ गई तब लोग सक्रिय हुए। उसका दो आधार बनाया गया था। देखिए, अमेरिका का एक कानून है, आप जानते ही हैं कि अमेरिका का एक कानून है माइग्रेंट एंड नेशनैलिटी एक्ट, उसकी एक धारा है 212A 2G।
उसमें यह कहा गया है कि कोई भी सरकारी, ऐसा सरकारी व्यक्ति अगर किसी भी समय धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन किया हो या इसके लिए उत्तरदायी हो तो अमेरिका आने के योग्य नहीं है। तो उसके तहत उनका उन्नीस ने दूसरी बात भी उन्नीस सौ अंठानवे वाला वीजा हुआ।
जी।
दूसरा जो वीजा था कूटनीतिक, वो इसी कानून की एक धारा है दो सौ चौदह बी, उसके तहत रद्द, रद्द हुआ था कि यह कहा गया था कि भाई वो जो आ रहे हैं वो कूटनीतिक काम से नहीं आ रहे हैं, इसलिए इस कानून के तहत भी उनको नहीं दिया जा सकता।
जी। एक एक और बात बताया जाता है कि वहाँ जो अमेरिकन मुस्लिम्स हैं उन्होंने भी विरोध किया नरेंद्र मोदी के वहाँ जाने का, जिसके कारण भी जी।
तो नहीं, उस सुनिए ना, वो ट्राई देखिए उसका यह है कि वहां एक, वहां एक संस्था बनी थी tri state coalition against genocide, ये समझ ट्राई स्टेट, ट्राई स्टेट का मतलब हुआ देखिए न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी और कनेक्टिकट, ये तीनों प्रांत एक दूसरे से मिले हुए हैं। तो तीनों प्रांत के लोगों ने एक बनाया था, उनके विरुद्ध प्रदर्शन किया था। लेकिन इनको जो लोग बुला रहे थे वो Indian Association American of North America, इन लोगों ने वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस किया 11 मार्च को, बताया कि इसका राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। जो नरेंद्र मोदी जाने वाले थे वो अमेरिकन एशियन होटल जो ऑनर्स एसोसिएशन था उसको सभा उनको संबोधित करनी थी, न्यूयॉर्क में एक सभा संबोधित करनी थी।
नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं इसके इसके राजनीतिक मायने निकाले जाते हैं।
तो वो, वो तो आपने पूछा, मैं फैक्चुअल पोजीशन बता रहा हूं,
जी जी जी, राजनीतिक मायने निकाले जाते हैं और भारत अमेरिकी रिश्ते से लेके और भारत अमेरिकी नीति को भी इससे चश्मे लगा के देखा जाता है। आपका क्या, क्या लगता है?
देखिए, मुझे तो अफसोस ही है और ताज्जुब भी है कि अगर मेरे साथ कभी कोई देश मुझे ये कह दे आपको इजाज़त नहीं तो, तो मैं उस देश पे तो थूक दूँ, काहे जाऊँ वहाँ पर? ये क्यों बार बार अप्लाई करते हैं?
नहीं, इन्होंने अप्लाई नहीं किया इस बार। इस बार इस बार उनकी उन्होंने पूरी बात जो थी उन्होंने वहाँ के एक नेता ने कहा, उस पर एक प्रतिक्रिया आई
अप्लाई नहीं किया।
देखिए, प्रतिक्रिया आई है, जहाँ तक सवाल ये कि उन, उनके हाँ,
कि हमारी नीति है, उस नीति में वो नीति नीति जो है, इस तरह की नीति जो है।
इनके जो जो इनका इनके दौर में जो 2002 में जो जेनोसाइड हुआ था उसका वेस्ट में बहुत मुखालफत हुई थी। आप यहाँ इनको कितना ही बड़ा हीरो मान लें, लेकिन आप जब भी अमेरिका या वेस्ट में जाएंगे उन सबको 2002 का अपराधी वो मोदी को मानते हैं। ये ये बिल्कुल फैक्ट है। और हम जब भी गए हमको हमेशा यही कहा गया कि कहीं कहीं किसी किसी उसका ये नहीं मुसलमानी की बात हो, वहाँ का अमेरिकन हो, वहाँ का यूरोपियन हो, कोई
जी सबसे पहले वो अमेरिकन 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 जो नीति है और जो वर्ताव है, पहले उस पर एक रिपोर्ट हमारी देख लें।
दोस्ती का हाथ बढ़ाने वाला, हर हाल में साथ निभाने का दावा करने वाला अमेरिका कितना दोमुहा है दुनिया जानती है और मानती भी, और भारत भी। अपने दोमुहेपन की मिसाल अमेरिका ने एक बार फिर दुनिया के सामने जाहिर कर दी। एक बार फिर गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को वीजा न देने से मना करके। अमेरिका की प्रतिष्ठित पत्रिका टाइम्स मैगजीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को भले ही दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों में से एक मानती हो, गुजरात दंगों की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट की गठित एसआईटी ने भले ही मोदी को क्लीन चिट दे दी हो, लेकिन मोदी अमेरिका नहीं जा सकते। वजह, अमेरिका ने मोदी को वीजा देने के लिए अपनी नीति में बदलाव करने से साफ इनकार कर दिया।
अमेरिका खुद को दुनिया का सबसे पुराना और प्रभावी लोकतंत्र कहता है। दुनिया में लोकतंत्र के नाम पर पेट्रोल के लिए जंग लड़ता है। मोदी दुनिया के सबसे बड़े प्रजातंत्र के एक राज्य के मुख्यमंत्री हैं। लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार के मुखिया हैं। लोकतांत्रिक तरीके से सरकार चला रहे हैं। दंगों की जांच में वो बेदाग रहे हैं। कानून की नजर में भी अभी तक वो बेगुनाह हैं। इसके बावजूद भी ये भेदभाव आखिर क्यों? वैसे भी अमेरिका की कथनी और करनी में अंतर जमीन आसमान का रहा है। सिर्फ मोदी ही क्यों, भारतीय और एशियाई मूल के लोगों के साथ बेतुके बर्ताव के मामले सुर्खियों में बनते रहे हैं बरसों से। सुरक्षा के नाम पर भेदभाव का चलन यहाँ पुराना है। नौ ग्यारह के हमले के बाद से अमेरिका सुरक्षा की आड़ में भारतीयों का अपमान करता रहा है। पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के साथ अमेरिका का बर्ताव व्यक्ति का नहीं देश का अपमान था। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के बावजूद कलाम को सुरक्षा जांच से गुजारा और जूते उतरवा कर तलाशी ली थी। इसी तरह एनडीए के राज में रक्षा मंत्री रहे जॉर्ज फर्नांडिस की जांच भी अमेरिकी सरकार ने करवाई, वो भी पूरे कपड़े उतरवाकर। देश के जाने माने हीरो शाहरुख खान के साथ भी कुछ ऐसा ही बर्ताव अमेरिकी सरकार कई बार करवा चुकी है। भारतीय लोगों के साथ इस बेतुके बर्ताव के कई मामले हैं, लेकिन हर बार अमेरिका रूटीन जांच का हवाला देकर और ज्यादा से ज्यादा खेद जताकर बच निकलता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या वाकई ये सिर्फ रूटीन भर है या अमेरिकी सरकार की सोच? दुनिया भर पर नजर रखने का दावा करने वाला, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन होने का हवाला कर कई देशों को तबाह करने वाले अमेरिका की सुरक्षा और खुफिया व्यवस्था क्या इतनी कमजोर है कि वो दुनिया के सबसे बड़े प्रजातंत्र के पूर्व राष्ट्रपति को नहीं पहचानते, भारत के रक्षा मंत्री को नहीं जानते? हम मेहमान को भगवान मानते हैं और वैसा ही दर्जा भी देते हैं और दिया भी है। अमेरिका से आने वाले हर सरकारी मेहमान को भारत ने सिर माथे पर बैठाया, तो क्या अमेरिका हमारी शराफत को कमजोरी समझता है? क्या सरकार के कहने पर ही वहां पुलिस वाले जानबूझकर ऐसा बर्ताव करते हैं? हम ना अमेरिका के मोहताज हैं और ना ही उसके पिछलग्गू। तो अब वक्त जवाब देने का है उस बर्ताव का जो अमेरिका हमारे साथ करता है। Bureau report, Jain news.
दो तीन बातें महत्वपूर्ण है कि एक अमेरिका के जो दो मुहापन है, जब आप नरेंद्र मोदी को रोकते हैं तो आपकी अपनी नीति क्या है? आप अफगानिस्तान में क्या करते हैं, आप इराक में क्या करते हैं? तो ऐसी नीति वाला देश क्या इस तरह के नीति के नियत के पीछे आ, कुछ उसमें पोटेंशियल है?
देखिए, एक एक अमेरिका तो इस वक्त अमेरिका तो इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा दादा और सबसे बड़ा मुसीबत का मसला बन गया है।
जी
दुनिया में अगर कोई कोई भी जो भी मुश्किलात हैं या जो तबाही मची हुई उसका वाहिद और अकेला ज़िम्मेदार अमेरिका है। अनफॉर्चुनेट ये है कि हमारा मुल्क उसकी दुम के पीछे लगना चाहता है। ये बेशर्मी हमारे मुल्क की है। दुनिया जानती है कि वो गुंड, अकेला गुंडा रहे इस वक्त। वो चाहता है कि सिर्फ हमारा निज़ाम चले, हमारी बात चले।
और अमेरिका के साथ हिंदुस्तान का इतना लगाव, ये हमारी समझ से बाहर है। ये क्यों ऐसा कर रहे हैं ये लोग?
अवधेश जी।
देखिए, इनका दो पहलू है बातचीत का। पहले जो इन्होंने कहा उससे तो अदीब भाई से सम्मानपूर्वक मैं असहमति व्यक्त करूंगा कि नरेंद्र मोदी को बिल्कुल दुनिया खलनायक मानती है। नरेंद्र मोदी ने पूरे यूरोप का दौरा किया, ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया, सिंगापुर किया, अभी चीन से लौट के आए हैं। दुनिया के दु, दुनिया के किसी देश ने दुनिया के किसी देश ने उनका वीजा रद्द नहीं किया।
मैं इस बात पे आपकी बात रोक के कहना चाहता हूँ, एक बात कहना चाहता हूँ। नहीं, सुन लीजिए, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए। मैं नहीं, मैं, मैं ये बता दूं, मेरा एक्सपीरियंस कहने से नहीं, मेरा एक्सपीरियंस पूरे यूरोप, अमेरिका में और कनाडा में जाके हुआ है।
आपकी बात भी मैं बोलूंगा ना। हाँ। हम्म,
क्योंकि मैं आपको इसकी वजह भी बता दूं, क्योंकि वहाँ जब मैं जाता हूँ तो ये लोगों को मालूम होता है कि I am a Muslim Indian, Indian Muslim हूँ, इसलिए मुझसे खुल के कहते हैं कि भाई how can this man be become can be a chief minister, how can you can think he can be a prime minister.
हम्म, hmm, हम्म, हम्म।
ये, ये फीलिंग मुझे हर शहर में दी गई।
हाँ, आपने जो कहा वो बिल्कुल सत्य है। जैसे भारत में भी दो धारा है नरेंद्र मोदी को लेके, उसी प्रकार से इस समय पूरी दुनिया में दो धाराएं हैं। तो एक धारा के लोग ये जरूर मानते हैं, उन्हीं धारा का दबाव नहीं।
कहीं कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के नरेंद्र मोदी के लिए फ़ायदा तो नहीं होता इससे, इन तमाम तरह की चीज़ों से।
अब दूसरी बात, नहीं नहीं दूसरी बात, दू, दूसरी बात वो वो तो वो फिर जाएंगे तो ये वीजा वाला गड़बड़ हो जाएगा मामला।
जी। बिल्कुल।
जरा आपकी बात जैसे हमने बाकी फैक्ट्स बताए उसलिए कुछ फैक्ट्स और बता दूं।
जी।
देखिए, उस समय यहाँ के राजदूत, इसको समझ, दोनों आपका जो प्रश्न है उसका था, डेविड मलफोर्ड थे, आपको ध्यान होना चाहिए। उन्होंने जब जब सरकार ने कहा कि इस पर अमेरिका पुनर्विचार करे, क्योंकि ये भारत का प्रश्न था, हमारे यहां कुछ हो सकता है, हमारे किसी नेता को अमेरिका वीजा न दे, इसके लिए सभी पार्टियों ने अमेरिका की आलोचना की थी। तो उस समय डेविड मेलफोर्ड ने कहा कि इस पर पुनर्विचार की गुंजाइश इसलिए नहीं है कि हमने जो है अपने मानवाधिकार आयोग, अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता जो आयोग है उसकी रिपोर्ट और भारत के मानवाधिकार आयोग की रिपोर्ट के आधार पर यह निर्णय लिया है। 2002 फरवरी से लेकर और 2002 मार्च के बीच जो गुजरात में हुआ उसके लिए नरेंद्र मोदी इस कारण जिम्मेवार हैं कि जो भी प्रशासन और उसकी भूमिका होनी चाहिए वह नहीं थी। उसी समय हमारा जो ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है उसके अध्यक्ष जो है जस्टिस आनंद थे, उन्होंने कहा कि जो भारत के हमारे मानवाधिकार आयोग की रिपोर्ट है वो किसी व्यक्ति को दोषी नहीं मानती है दंगों के लिए, इसलिए अमेरिका का यह कहना गलत है। इसलिए कह रहा हूं कि जैसा इन्होंने कहा, अगर ये क्राइटेरिया बनाया जाए, इराक को आधार बना दिया जाए, अफगानिस्तान को बना दिया जाए, तो अमेरिका के किस व्यक्ति को वीजा मिलेगा? वो अमेरिका जिसने दुनिया के क्रूर तानाशाहों को, हत्यारों को अपने यहां शरण दिया है, वो आज कहे, क्योंकि देखिए नरेंद्र मोदी गलत है, सही है, वो पक्ष है, लेकिन भारत किसी न तो दंगा के आयोग ने नरेंद्र मोदी को जेनोसाइड का दोषी माना है, न किसी न्यायालय ने माना है, और न जो उसके लिए सीट बैठी है उसने दोषी माना है। एक परसेप्शन है, वो अलग बात है कि कहीं कहीं दोषी नहीं अभी तक माना गया है, उस पर पर्सनली कोई मुकदमा नहीं चल रहा है।
दस साल से मुकदमे चल रहे हैं, उसके ऊपर आप कह रहे हैं कि आप माना नहीं।
नरेंद्र मोदी पर व्यक्तिगत रूप से कोई एफआईआर तक दर्ज नहीं हुआ है, इसलिए मैं यहां अदीब भाई सहमत नहीं हूं। मैं भी मानता हूं गुजरात में जो कुछ भी हुआ वो भारत के के चेहरे पर एक शर्मनाक धब्बा है, वो नरेंद्र मोदी के पूरे प्रशासन का फेल्योर है। लेकिन अगर उसको कानून ने यहां सजा नहीं दी है, उस पर एक एफआईआर दर्ज नहीं हुआ है, उसको किसी ने सरकारी विभाग ने नाम लेकर के उसको दोषी नहीं माना है, तो अमेरिका का कदम गलत है। लेकिन विकीलीक्स के खुलासे को मत भूलिए। पिछले बार विकीलीक्स ने खुलासा किया है कि जब ये बातें हुई तो डेविड मेलफोर्ड ने जो अपना केबल भेजा वहां, उसमें लिखा कि चूंकि सरकार, ये बीजेपी का मामला है, इसलिए सरकार इसको आगे प्रेशर नहीं डालेगी, इसलिए हमको चिंता का कारण नहीं है, विकीलीक्स ने कहा। मतलब भारत की सरकार को इसको जितना परस्यू करना चाहिए था उतना नहीं किया है, नहीं तो यह रद्द हो गया होता अभी तक।
जी अदीब भाई, आपको कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं मैं इसीलिए कहना चाह रहा था कि अमेरिका का जहाँ तक सवाल है उससे तो हम कतई सहमत नहीं हैं, इसलिए कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो सिर्फ अमेरिका के, वो उसने अपने कानून अपने लिए अलग बनाए है, दूसरों के लिए अलग बनाए है, जो दोहा मारपन है।
दो मुहापन का सबूत है। चल
लेकिन जहाँ तक हिंदुस्तान को की बात है, मैं समझता हूँ ये जो अभी आपने फिल्म दिखाई, प्रोग्राम ये दिखाया, रिपोर्ट, इससे साबित होता है कि हम भी बेशर्म हैं।
जी। जी।
हमारे प्रेसिडेंट को रोका जाए, हमारे डिफेंस मिनिस्टर को रोका जाए, हमारे इंपॉर्टेंट लोगों को
लेकिन ये अलग इशू है दोनों।
नहीं, सवाल है जो नी, जो जिस तरह की नीतियां, सोच है, सोच है कहीं ना कहीं आपके एक मुख्य, एक राज्य के
रोका जाए, ये हमारी बेशर्मी है।
भाई अगर मुझे एक बताइए ना, नरेंद्र मोदी, हाँ ठीक है, हम्म, भारतीय संविधान के अनुसार शासन चल रही है।
मुख्यमंत्री हैं वो। दो बातें हैं, नरेंद्र एक राज्य के मुख्यमंत्री हैं वो, नरेंद्र मोदी की बात है, भारतीय शासन, तो उस तरह की, उस तरह से अगर देखें और अमेरिका की अपनी नीतियों को इराक और अफगानिस्तान
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
नहीं नहीं, अमेरिका को यह भी समझना चाहिए।
में और अन्य, तो अमेरिका, अमेरिकन राष्ट्रपति को यहाँ आना चाहिए उस पर भारत के।
देखिए जिस दिन, नहीं नहीं, जिस दिन वो कल्चरल जेनोसाइड का या रिलीजियस जेनोसाइड के वो अपराधी साबित हो जाएंगे, उस दिन उनका पासपोर्ट ऑलरेडी रद्द हो जाएगा, सत्ता से हट जाएंगे, उनको जेल जाना पड़ेगा। क्या बात कर रहे हैं?
चलिए चलिए, और अब आगे बढ़ते हैं और हम आपको बता दें कि sachin Tendulkar, रेखा और अन्नू आगा खान, ये तीन सदस्य को नॉमिनेट राष्ट्रपति ने राज्यसभा के लिए किया है। sachin Tendulkar के आने से, रेखा के आने से, अदीब भाई आपके साथ।
बहुत ही कलरफुल हमारा राज्यसभा हो जाएगा।
जी।
हमारी शुभकामनाएं उन लोगों के लिए हैं।
कितनी
एक एक अफसोस होगा अगर ये लोग एक्टिव पार्लियामेंटेरियन नहीं रहे। हमने देखा दिलीप कुमार साहब गए थे, कभी हाउस में नहीं बैठे।
जी,
लता मंगेशकर गई थी, हाउस में नहीं बैठे। तो मैं तो इनको welcome के साथ साथ ये चाहूँगा कि जो ओहदा आपने लिया है, जिसकी आप शपथ लेंगी, उसका साथ इंसाफ कीजिए। आप अपने अपनी फील्ड के मास्टर हैं।
जी।
तेंदुलकर ऐसा क्रिकेटर दुनिया ने पैदा नहीं किया, रेखा एक बेहतरीन आर्टिस्ट पैदा हुई, और अन्नू आगा के बारे में नहीं जानता, जैसा सुना कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ये अपने अपनी फील्ड के ज़ाहिर है आउटस्टैंडिंग लोग होंगे जब भी प्रेसिडेंट की तरफ से नॉमिनेट हुए।
जी, एक सामाजिक कार्यकर्ता और इंडियन बिजनेस वुमन है।
इनको इनको खुश आमदीद कहता हूँ मैं और समझता हूँ कि मेरा हाउस भी बहुत कलरफुल होगा और अगर ऐसे लोग जाते हैं, क्योंकि इनसे पहले हमारे श्याम बेनेगल जी थे, आउटस्टैंडिंग थे।
हेमा मालिनी,
श्याम बेनेगल जी बहुत अच्छे पार्लियामेंटेरियन भी थे, मैंने उनको देखा हमेशा, अच्छी डिबेट में हिस्सा भी लेते थे और ज़्यादातर वक्त हाउस में लगाते भी थे। तो मुझे उम्मीद है कि ये लोग भी आके लगाएंगे। ऐसा न करें जैसा दिलीप कुमार और लता मंगेशकर ने किया कि उनकी उनकी शख्सियत, उनकी वो जो है वो तो बहुत बड़ी है, लेकिन जिस काम के लिए उनको दिया गया उसको उन्होंने ख़राब कर दिया। मुझे उम्मीद उम्मीद यही है, मुझे उम्मीद यही है कि जिस तरीके से इन लोगों ने अपनी अपनी फील्ड में और तेंदुलकर ने क्रिकेट की ग्राउंड में नाम पैदा किया है, I wish him I wish him कि he will be as successful as he was in cricket field.
उसमें वो सब एक खड़े खड़े नहीं उतर पाए जो। जी। वो राज्यसभा के फ्लोर पे भी। ji. Awadhesh ji अभी वो खेल रहे हैं, अभी वो खेल रहे हैं, उनको मनोनीत किया गया है।
देखिए, मैं तीन आधारों पर इस कदम को बिल्कुल गलत मानता हूं।
जी।
पहला,
किसके बारे में आप पहले करें बात sachin तीनों के बारे में?
तीनों के बारे में, तीनों के बारे में इसके कारण भी बता सकता हूं।
जी।
देखिए, 2014 का चुनाव है, sachin Tendulkar इस समय युवाओं में लोक, लोकप्रिय है, चूंकि चूंकि क्रिकेट खेल रहे हैं, चूंकि भारत का विरोध।
और वो क्रिकेट खेल रहे हैं।
दूसरा कि अमिताभ बच्चन की पत्नी जो है वो राज्यसभा में है, तो अमिताभ बच्चन की एक समय रेखा आप जानते ही हैं कि उस पर एक फिल्म भी बनी थी और अमिताभ बच्चन का मोहब्बत परवान चढ़ा था, तो उसके मोहब्बत के लिए उसके एक काट की दृष्टि से, काट की दृष्टि से रेखा को लाया गया है और उसके पीछे भी एक राजनीति है, शायद उत्तर प्रदेश में कुछ उपयोग किया जाए आगे।
सिलसिला। तो जया बच्चन और रेखा साथ साथ
अब बाकी तो अदीब साहब जानेंगे कि 55-60 की उम्र में कितनी रंगीनियत जो है आएगी राज्यसभा में, और राज्यसभा लोकसभा उसका कलरफुलनेस का के लिए नहीं है रंगीनियत।
कलरफुल मतलब
देखिए, इस समय सवाल यह है कि देश की चुनौतियां क्या हैं, उसके अनुरूप यह विचार किया जाना चाहिए था कि इस समय उस चैलेंजेस का सामना करने के लिए, उसके रूप में वैचारिक बात प्रकट करने के लिए कैसे लोगों की आवश्यकता थी। उस कोटि पर ये तीनों विफल है। क्रिकेट लोगों को नाम करने के लिए बहुत जगह खाली है, सिनेमा के लोगों के लिए नाम करने के लिए बहुत जगह खाली है, बिजनेसमैन जो वो तीन हजार साढ़े तीन करोड़ हजार करोड़ की हैं, फॉर्ब्स की लिस्ट में भी उनका नाम भारत के अरबपतियों में लगातार रहा है, उनके लिए बहुत सारे क्षेत्र हैं। वो जगह तो शुद्ध राजनीति के को समझने वाले एक ऐसे व्यक्ति के लिए होनी चाहिए थी जो कि इस समय के सरकार पर, जो कि या तो दिशा निर्देश करे, सरकार पर प्रेशर बनाए, समाज की बात को सही ढंग से रखे।
मैं
एक क्रिकेटर को, एक फिल्मी फिल्मी कलाकारों में भी जो उस ढंग के हैं, जो क्रिकेटर में भी किसी की राजनीति में अभिरुचि हो, वो उसको वहां आ, आया जाना चाहिए था। जो बिजनेसमैन में भी ऐसा लोग आना नहीं नहीं, ये ये बेकार का विषय है।
अभी तेंदुलकर खुद खुद खेल रहे हैं वो, अभी वो खेल से जी
ये तो बिल्कुल हम समझते हैं कि इस समय पता चलता है कि भारत का राजनीतिक नेतृत्व तो कितना दिशाहीन, नासमझ और नकारा हो गया है कि उनको यह भी पता नहीं है कि इस गरिमा में, इस गरिमा में जो है जगह में किसको बुलाया जाए।
मैं इनसे सहमत नहीं हूँ।
जी
पार्लियामेंट में एक प्रोविजन है, eminent person of outstanding qualification of his field.
yes,
और हमेशा से पार्लियामेंट में ये दस्तूर रहा कि आर्ट और कल्चर से कोई आदमी एमिनेंट गया, स्पोर्ट्स से गया और बिजनेस उससे गया। अभी इससे पहले ये लेडी जो आई, इससे पहले हिंदुस्तान टाइम्स की वो लेडी थी जो रिटायर हुई हैं, उनकी जगह जी शोभना भारती वो गई।
जी शोभना भारती
ये ये एक स्पेस था दस आदमियों का जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उन एमिनेंट लोगों को उस हाउस में पहुंचाता है। लेकिन अगर हम सिर्फ हैबिचुअल क्रिटिक ही हो जाएं कि अब एतराज ही करना है तो भाई सबको करिए।
जी। नहीं, इसमें दो आपने आपने भी दो बातें कही, मैं आप दोनों से, आपने भी कही कि आए हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप हाउस में रहें,
तो ये एक एक हाँ हाँ हाउस की इज्जत करिए
नहीं, मैं ये जानना चाह रहा हूं अदीब साहब से, सुनिए कि sachin Tendulkar का राष्ट्रीय समस्याओं के प्रति कोई दृष्टिकोण कभी सामने आया हो, व्यक्तिगत पैसा कमाने के अलावा, हजार दो हजार करोड़
आप उसमें सवाल सवाल जी।
भाई।
का आदमी हो जाने के अलावा, एक रेखा का कभी कोई सामाजिक राजनीतिक अभिरुचि देश की किसी समस्या पर
जो शबाना आजमी का, जैसे शबाना आजमी
आप नहीं नहीं शबाना आजमी देखिए मैं आपको बताऊं,
जी,
वो ऐसा कुछ आया नहीं है, इसलिए एमिनेंट हो जाना अपने क्षेत्र में यह केवल राज्यसभा के लिए क्राइटेरिया नहीं हो सकती है।
ऐसा ऐसा इलेक्शन जीत के नहीं नहीं इलेक्शन नहीं देखिए इलेक्शन इलेक्शन के अंदर जीतने के लिए नहीं आप सुनिए,
आउटस्टैंडिंग क्वालिफिकेशन की आपने कहा
लेकिन इस समय जीत के वैसे ही लोग आ रहे
इलेक्शन जीतने के लिए
जी,
हैं।
मैं आपको बताऊं, इसमें इलेक्शन के लिए ये तो राज्यसभा है, लोकसभा में बीजेपी ने और कांग्रेस पार्टी वाले सभी पार्टियों ने किसको खड़ा किया?
अब करती ही है गड़बड़। हाँ, तो वो नहीं नहीं वो तो क्षरण है ना, that is degeneration.
धर्मे धर्मेंद्र सुन, नहीं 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 सुन धर सुन नहीं नहीं
ले वो तो एक पार्टी की मजबूरी, यहां तो सरकार
नहीं नहीं
सुनिए
यहां
पार्टियां डीजनरेट है,
नहीं नहीं धर्म धर्म
जी
लीडरशिप पार्टी का है, वैसे ही लोगों को लाएंगे।
धर्मेंद्र को खड़ा किया, फला खड़ा किया, लेकिन उसमें राज बब्बर एक पॉलिटिशियन निकला जब आ गया।
मैं अदीब साहब एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, सुनिए ना, सुनिए नहीं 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 एक एक प्रश्न का मेरी बात सुनिए, एक उत्तर दे दीजिए आप में।
सुन ले एक सुन लीजिए, नहीं नहीं सुन देखिए आप तो आप सिर्फ अपोजिशन की बात कर रहे हैं, मैं हाँ हाँ
आपको बैठा हुआ कि अवधेश कुमार कोई सामाजिक काम हमारे जैसे लोग नहीं करते, हमारी और किसी पार्टी की नजर जिंदगी में नहीं जा सकती है।
तो ये तकलीफ आपको है कि आप नहीं हुए।
दिलीप कुमार की नहीं ना, दिलीप कुमार की नहीं हो सकती है। ये sachin Tendulkar और तीन हजार करोड़ यही लोग कैसे एमिनेंट हो जाते हैं?
नहीं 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 ये आप अब आप अब आपकी बात आपकी बात क्लियर हो गई कि आप आपके दिल में तकलीफ हो।
ना ना ये ये निजी मैंने उदाहरण दे रहा हूं मैं अपना एक इस प्रकार के देश में, देखिए देश में सामाजिक राजनीतिक काम
नहीं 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 देखिए बिल्कुल बिल्कुल गलत बिल्कुल
जो नहीं जो
करने वाले लाखों की
गलत
अवधेश, मैं आपसे
संख्या में
नहीं नहीं देखिए इसे
आप
लोग हैं
इसे इसे
आप एक सवाल
जिनको वहां जाना चाहिए था,
बोलने से फायदा नहीं है। देखिए बिल्कुल एक मैं आपसे क्लियर बात कह रहा हूं, जरूरी नहीं होता।
मैं मैं, मैं आपसे सिर्फ आखिरी जी
राज बब्बर जब फिल्म में आए थे तो वो पता नहीं था कि बहुत अच्छे पॉलिटिशियन बनेंगे।
जी
तेंदुलकर अपना खेल खेल रहा है, अगर उसकी समझ में ये फील्ड आती है तो he can be a big asset in the political system.
कुछ नहीं होगा।
ये तो आपकी
वो
चलिए मैं
तकलीफ है, ये
ये
आपसे सिर्फ एक
तो
मैं बिल्कुल दे सकता हूं ये कभी हो ही नहीं सकता है।
क्या एक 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 मैं एक एक जो सवाल है कि इस फील्ड में भी इन, इन इस इन बिजनेस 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 से भी सामाजिक कार्यकर्ता भी कई सारे देश में हैं, कई सारे क्रिकेटर भी ऐसे हैं, कई सारे फिल्म अभिनेता और अभिनेत्री भी इस तरह के हैं जो सामाजिक सरोकार से, राजनीतिक सरोकार से, देश सरोकार से जुड़े हुए काम
व्यक्तिगत धन कमाने में वो आदमी अपना संपूर्ण प्रतिभा लगा दिया है, वो देश के लिए क्या कर सकता है? हजारों की संख्या में देश में है जो काम कर रहे हैं।
देखिए सर ऐसा है कि देखिए नहीं नहीं देखिए नहीं देखिए सर ऐसा है कि दस आदमी लिए जाते हैं, उसमें उन दस आदमियों में दुआ साहब को लिया गया एज ए जर्नलिस्ट।
भी कर रहे हैं, तो क्या उनको तरजीह पहले नहीं देना चाहिए था? जी। जी।
साइंटिस्ट में देखिए सुन लीजिए, साइंटिस्ट नहीं साइंटिस्ट में बहुत ही एमिनेंट जो जो ग्रीन रिवोल्यूशन लाए इस देश में, स्वामीनाथन जी लाए गए।
हमारा समय जी हमारा समय खत्म हो गया है। जी।
खेती का सत्यानाश।
अब आप कह दीजिए, आप ये कह दीजिए कि स्वामीनाथन को क्यों ले आए आप?
नहीं स्वामीनाथन पे कोई सवाल नहीं
वो तो खेती का काम कर रहे थे। नहीं
ना ना, उस पर
है।
नहीं,
कोई
नहीं,
ये तो
सब नहीं था।
सवाल है कि ऐसे लोग क्या इस
ये ये
ये सवाल नहीं था।
क्षेत्र में
इस समय के तीनों नाम जो हैं, ये तीन नाम जो
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
आपको लगता है ये चयन बिल्कुल
आए हैं,
बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल सही है और ये एक
ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। भारतीय राजनीति के क्षरण का एक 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 प्रतीक है ये।
अब अब ये कि भाई अवधेश जी को नहीं बनाया गया तो ये बात अलग है।
जी चलिए, आपका बहुत
देखिए, मैं अपना तो
इसके अलावा इसके अलावा तो कोई मसला इसमें है नहीं।
बहुत धन्यवाद, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं अपना एक उदाहरण दिया हूँ, मेरे तो ऐसे हज़ारों लोग हैं।